जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज के इस वीडियो में छत्तीसगढ़ के पिछले चार महीने यानी कि जनवरी से लेकर अप्रैल तक के करंट अफेयर का क्विक रिवीजन करेंगे। तो आज का हमारा पहला सवाल है कि हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा कितने रुपए प्रति क्विंटल धान बोनस का वितरण किया गया है? ऑप्शन है दो सौ पचास रुपये, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये या फिर पाँच सौ रुपये। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीन सौ रुपये। ठीक है, इसके अलावा याद रखिएगा कि दो वर्ष के धान का बोनस का वितरण किया गया है, एक तो दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चौदह पंद्रह और पंद्रह सोलह। ठीक है, इन दो वर्ष के जो धान का बोनस था उसको वितरण किया गया है। अगला सवाल देखिएगा कि छत्तीसगढ़ से कितने मीट्रिक टन सुगंधित चावल अयोध्या के लिए भेजा गया है। देखिए अयोध्या में जब रामलला का प्राण प्रतिष्ठा किया जा रहा था उस टाइम पे छत्तीसगढ़ से चावल भेजा गया था अयोध्या के लिए। ठीक है, कितना भेजा गया था? तो ऑप्शन है सौ metric ton, दो सौ मीट्रिक टन, तीन सौ मीट्रिक टन या फिर चार सौ मीट्रिक टन। तो राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ मीट्रिक टन चावल जो है वो अयोध्या के लिए भेजा गया छत्तीसगढ़ से। ठीक है, अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ में मजरा टोला योजना किस विभाग द्वारा चलाई जा रही है? देखिए मजरा टोला जो योजना है ये छत्तीसगढ़ में विद्युत आपूर्ति विभाग के द्वारा चलाई जा रही है। किस विभाग के द्वारा? विद्युत आपूर्ति विभाग के द्वारा। क्यों चलाई जा रही है? तो देखिए अंदरूनी इलाके के जो गांव हैं वहां पर बिजली की आपूर्ति के लिए मजरा टोला योजना चलाई जा रही है विद्युत विभाग के द्वारा। ठीक है, याद रहेगा। अगला देखिएगा, कुपोषण को दूर करने के लिए पुट्ट बारो सेरी बाड़न अभियान किस जिला में चलाया जा रहा है? ऑप्शन है कवर्धा, बेमेतरा, सुकमा या फिर कांकेर। तो राइट आंसर हो जाएगा कवर्धा। ठीक है, कबीरधाम। देखिए कबीरधाम जो था यहाँ पर कब शुरू किया गया? तो यहाँ पर शुरू किया गया आपका ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस। ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को कवर्धा में शुरू किया गया। और छत्तीसगढ़ में ये जो पुट बारो सेरी सेरी बाड़न अभियान है, ठीक है, कुपोषण को दूर करने के लिए, इसको शुरुआत हुई थी दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से। छत्तीसगढ़ में कब हुई थी? तो दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से। और कवर्धा में कब किया गया? तो ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को। ठीक है, अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य में शिवनाथ महोत्सव दो हज़ार चौबीस का आयोजन कब किया गया? ऑप्शन है दो जनवरी दो हज़ार चौबीस, तीन जनवरी, एक जनवरी या फिर चार जनवरी दो हज़ार चौबीस। तो राइट आंसर हो जाएगा एक जनवरी दो हज़ार चौबीस। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए दुर्ग नगर निगम के द्वारा, दुर्ग नगर निगम, दुर्ग नगर निगम के द्वारा एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को, ठीक है, शिवनाथ महोत्सव दो हज़ार चौबीस का आयोजन किया गया था। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य के गृह एवं जेल मंत्री किसे बनाया गया है? ऑप्शन है विजय शर्मा, अरुण साव, विष्णुदेव साय या फिर रमन सिंह। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Vijay Sharma. Chhattisgarh के क्या है? ये गृह एवं जेल मंत्री हैं। ठीक है, होम मिनिस्टर कौन है छत्तीसगढ़ के? तो विजय शर्मा। इसके अलावा याद रखिएगा ये छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम भी हैं। क्या है? छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम भी हैं। और अरुण साव भी छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम, इनको भी बनाया गया है। और विष्णुदेव साय ये छत्तीसगढ़ के सीएम है। ठीक है, रमन सिंह जी को क्या बनाया गया है? ये विधानसभा अध्यक्ष बने हैं।
ठीक है, प्रोटेम स्पीकर छत्तीसगढ़ के। अगला सवाल देखिएगा, श्री कृष्ण जन्म स्थान समाचार पत्र पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन है विष्णुदेव साय, भूपेश बघेल, रमन सिंह या फिर राम विचार नेताम। तो राइट आंसर हो जाएगा विष्णुदेव साय जी के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा किसानों को कितने करोड़ रुपए का दो साल का बकाया बोनस का भुगतान किया गया? अभी हमने देखा था पहला सवाल में कि क्या 2014 से 15 और 15 से 16, ठीक है, इन दो साल का जो बकाया बोनस था उसका वितरण किया गया, तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से दिया गया। तो और क्या पूछा है सवाल में हमसे कि छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा किसानों को कितने करोड़ रुपए का दो साल का बकाया बोनस का भुगतान किया गया, कितने करोड़ रुपए छत्तीसगढ़ सरकार का लगा, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका तीन हजार सात सौ सोलह करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, छत्तीसगढ़ में दुनिया का सबसे छोटे प्राकृतिक शिवलिंग किस जिला में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दुनिया का सबसे छोटा प्राकृतिक शिवलिंग पूछा है, ठीक है, ऑप्शन है कोंडागांव, दंतेवाड़ा, बस्तर और बीजापुर। तो राइट आंसर हो जाएगा बस्तर। इसका जो साइज है, ठीक है, ये जो शिवलिंग है इसका जो साइज है वो अगर आप लोग देखने जाओ तो इसका जो साइज है वो बता देता हूँ मैं, छः मिलीमीटर है, ठीक है, छः मिलीमीटर इसका साइज है। अगला सवाल देखिएगा, किरण सिंह देव किस क्षेत्र के विधायक हैं? देखिए किरण सिंह देव वैसे तो विधायक बहुत कोई है, लेकिन इसी सवाल को क्यों पूछ रहा हूं मैं, क्योंकि इन ये अभी चर्चा में थे, ठीक है, ये भाजपा के नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं। क्या बनाए गए हैं? किरण सिंह देव भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष। इसलिए साल ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। किरण सिंह देव किस क्षेत्र के विधायक हैं? तो किरण सिंह जो देव हैं ये जगदलपुर के विधायक हैं, ऑप्शन नंबर बी जगदलपुर। अगला सवाल देखिएगा, प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान पीएम जनमन योजना की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन है पाँच नवंबर 2023, 10 नवंबर 2023, 15 नवंबर 2023 या फिर 18 नवंबर 2023। तो राइट आंसर हो जाएगा पाँच नवंबर सॉरी पंद्रह नवंबर 2023 को पीएम जनमन योजना का शुरुआत किया गया, ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। कहाँ पर? नया रायपुर में। नया रायपुर में इसका शुरुआत किया गया था प्रधानमंत्री जी के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा इसका जो उद्देश्य है वो विशेष रूप से जो कमजोर जनजाति है, कमजोर जनजाति समूह है, कि सामाजिक व आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए पीएम जनमन योजना का शुरुआत किया गया है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा कि छत्तीसगढ़ राज्य में गोविंद झुंझा जलप्रपात किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है कोरबा, बस्तर, सरगुजा या फिर कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोरबा में स्थित है आपका गोविंद झुंझा जलप्रपात। अगला है, सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन है ऋत्विक रंजनम पांडे, अरविंद पनगड़िया, एन के सिंह या फिर आर के गर्ग। तो राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर अरविंद पनगड़िया, ठीक है। क्या है? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जी को। और याद रखिएगा कि जो सोलहवां वित्त आयोग था, ठीक है, इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ प्रदेश राजपत्रित अधिकारी संघ एवं विभागाध्यक्ष शासकीय कर्मचारी संघ द्वारा प्रकाशित वार्षिक कैलेंडर 2024 को किस को विमोचन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन है विष्णुदेव साय, विजय शर्मा, अरुण साव या फिर डॉक्टर रमन सिंह। तो राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय जी के द्वारा। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ नगरीय निकाय एवं पंचायती राज महासम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन है कांकेर, रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग। तो राइट आंसर हो जाएगा कांकेर में, ठीक है। छत्तीसगढ़ नगरीय निकाय एवं पंचायती राज महासम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो कांकेर में। अगला है, मछली की नई प्रजाति अबोस मोटला, देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले ही बता दे रहा हूँ कि खोज छत्तीसगढ़ से बहने वाली किस नदी में की गई है? तो राइट आंसर है महानदी में, ठीक है। अगला है, राजनांदगांव पुलिस रेंज को किस पुलिस रेंज से अलग कर के बनाया गया है? ऑप्शन है रायपुर, बस्तर, दुर्ग या फिर सरगुजा। तो राइट आंसर हो जाएगा दुर्ग, ठीक है। अगला है, छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव 2023 के शुभंकर का नाम क्या था? ऑप्शन है चुनई बछरू, चुनई डंगिया, चुनई चिरई या फिर चुनई गौरिया। तो राइट आंसर हो जाएगा चुनई चिरई, ठीक है। अगला सवाल है, किस वृक्ष को बस्तर अंचल में कमाऊ बेटे की संज्ञा दी जाती है? ऑप्शन है चिंद, ताड़ी, महुआ या फिर सल्फी। तो राइट आंसर हो जाएगा सल्फी, ठीक है। सल्फी जो होता है ताड़ी, ये देख सकते हैं आप लोग, इसे क्या कहते हैं? बस्तर अंचल में कमाऊ बेटे की संज्ञा दी जाती है। ये सवाल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा कि इस वृक्ष को बस्तर में बियर नाम से भी जाना जाता है। सल्फी का पेड़ आप लोग ताड़ी देखे होंगे, मनाते हैं, ठीक है। जब बस्तर में बेटियों की शादी वहां रहने वाले बस्तरियों से होती है तो दहेज में सल्फी का पेड़ भी दिया जाता है, इसलिए ये सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला है, छत्तीसगढ़ पुलिस द्वारा अभिव्यक्ति ऐप की स्थिति को लॉन्च किया गया था। देखिए छत्तीसगढ़ का जो छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा जो अभिव्यक्ति ऐप था, ठीक है, वो किस तिथि को लॉन्च किया गया? तो 1 जनवरी 2022 को लॉन्च किया गया, 1 जनवरी 2022 को। ये भी सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि जब आ, महिलाओं को जब कुछ प्रॉब्लम हो, ठीक है, कहीं पर भी, तो उस पर एक एस ओ एस अलर्ट का आता है। जब भी इसको आप प्रेस करोगे, एक बार प्रेस करने पर क्या होता है, वहाँ पर पुलिस तत्काल पहुँच जाती है। अगला सवाल है, स्पाइस इंडिया पत्रिका में किस जिले में की जा रही काली मिर्च की खेती पर लेख जारी किया गया था? ऑप्शन है बस्तर, कोंडागांव, सरगुजा या फिर रायगढ़। तो राइट आंसर हो जाएगा बस्तर, ऑप्शन नंबर ए। अगला है।
भारत में वीर बल दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है छब्बीस, चौबीस दिसंबर, छब्बीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर या फिर सत्ताईस दिसंबर। तो राइट आंसर है छब्बीस दिसंबर को भारत में वीर बाल दिवस मनाया गया। अगला है, छत्तीसगढ़ का सलिहारी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? सलिहारी जलप्रपात चर्चा में था, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। सलिहारी जलप्रपात ये कहाँ है आपका? रायगढ़ में स्थित है। और रायगढ़ के कहाँ? तो रायगढ़ के धर्मजयगढ़ में, धर्मजयगढ़ में, ठीक है। यहाँ पर क्या है, सलिहारी जलप्रपात स्थित है और इसकी जो हाइट है सलिहारी जलप्रपात की वो एक हज़ार पंद्रह फीट है, एक हज़ार पंद्रह फीट। अगला सवाल देखिएगा, छत्तीसगढ़ के किस जंगलों में नारंगी रंग का चमगादड़ मिला है? देखिए छत्तीसगढ़ का जो कांगेर घाटी है, ठीक है, कांगेर वैली, यहाँ पर क्या हुआ कि नारंगी रंग का चमगादड़ देखने को मिला है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो कैरीवोला पिक्टा, कैरीवोला पिक्टा, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य के कितने शिक्षक राष्ट्रीय नवाचारी शिक्षा रत्न 2023 से सम्मानित हुए? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन शिक्षकों को सम्मानित किया गया है, ठीक है। कौन कौन? तो याद रखिएगा, एक तो है आपका परिणीता कश्यप, परिणीता कश्यप, और दूसरे सरिता यादव, और तीसरे हैं कौन? तो कोमल सिंह ठाकुर, कोमल सिंह ठाकुर। इन तीनों को राष्ट्रीय नवाचारी शिक्षा रत्न 2023 से सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला सवाल है, राष्ट्रीय स्तर पर स्कूल नेतृत्व हेतु चयनित शिक्षक कौन है? ऑप्शन है कविता हरवानी, ज्ञान ज्योति, उपरोक्त दोनों या फिर कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय स्तर पर स्कूल नेतृत्व हेतु कविता हरवानी और ज्ञान ज्योति, इन दोनों का चयन किया गया है। छत्तीसगढ़ में गोडेना जलप्रपात किस अभयारण्य में स्थित है? ऑप्शन है बारनवापारा अभयारण्य, उदंती अभयारण्य, बादलखोल अभयारण्य या फिर भोजमदेव अभयारण्य। तो राइट आंसर हो जाएगा उदंती अभयारण्य, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपका गोडेना जलप्रपात स्थित है। अगला सवाल है, राजा मोरध्वज महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? देखिए राजा मोरध्वज महोत्सव, ये जो महोत्सव है ये आपका आरंग में मनाया जाता है, ठीक है। अगला है, छत्तीसगढ़ में नया सेवेरा अभियान संबंधित है, नशे के विरुद्ध संगठित व प्रभावी प्रयास से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, छत्तीसगढ़ में उज्जैन व काशी जैसा कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। ऑप्शन है Danteshwari corridor, Rajim corridor, Ratanpur corridor या फिर महामाया कॉरिडोर। तो राइट आंसर हो जाएगा राजिम कॉरिडोर, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा कि जो पांच शक्तिपीठ परियोजना है उन उसके अंतर्गत इसको शामिल किया गया है।
अगला सवाल है, नियद नेल्ला नार योजना के लिए कितनी राशि के अतिरिक्त बजट का प्रावधान किया गया है? देखिए क्विक रिवीजन है इसलिए हम लोग थोड़ा फास्ट करेंगे, ठीक है। यदि आप लोग इसका डिटेल देखना चाहते हैं तो मैंने मंथली करंट अफेयर में अपलोड करके रखा है, आप जाकर वहां से विजिट कर सकते हैं। के लिए तो देखिएगा कि नियद नेल्ला नार योजना के लिए कितनी राशि के अतिरिक्त बजट का प्रावधान किया गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा बीस करोड़ रुपए के अतिरिक्त बजट का प्रावधान किया गया है नियद नेल्ला नार योजना के लिए, ठीक है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा लॉन्च किए गए श्रमेव जयते ऐप का संबंध किससे है? तो राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा या फिर कोचिंग से संबंधित है श्रमेव जयते ऐप। अगला है, मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन सहायता योजना के तहत पंजीकृत निर्माण श्रमिकों को प्रति माह देय पेंशन राशि कितने रुपए है? तो राइट आंसर है पंद्रह सौ रुपये प्रति माह है, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य के किस जिले में महिला उद्यमियों के लिए सी हब शुरू किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा रायपुर में, रायपुर में शुरू किया गया है, ठीक है। अगला है, श्री रामलला दर्शन योजना की शुरुआत किस तिथि से की गई? तो देखिए रामलला दर्शन जो योजना था इसकी शुरुआत की गई पाँच मार्च 2024 से, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी योजनाओं की निगरानी व समीक्षा के लिए कौन सा पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो राइट आंसर है स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी पोर्टल की शुरुआत की गई है। अगला सवाल है, दीनदयाल उपाध्याय भूमिहीन कृषि मजदूर योजना के तहत कितने रुपए की राशि दी जाएगी? तो राइट आंसर है दस हजार रुपये वार्षिक दिया जाएगा, ठीक है। कितना? दस हजार रुपये वार्षिक। अगला सवाल है, उद्यम क्रांति योजना के तहत युवाओं को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए कितने प्रतिशत सब्सिडी पर ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध कराया जाएगा? तो राइट आंसर है पचास प्रतिशत। अगला है, शहीद वीर नारायण सिंह स्वास्थ्य योजना के लिए छत्तीसगढ़ बजट 2024-25 में कितने करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? तो राइट आंसर है पंद्रह सौ छब्बीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है इसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, नालंदा परिसर रायपुर की तर्ज पर सभी नगरीय निकायों में हाईटेक लाइब्रेरी के निर्माण के लिए राज्य बजट 2024-25 में कितनी राशि के प्रावधान का किया गया है? तो राइट आंसर एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए, ठीक है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के तर्ज पर छत्तीसगढ़ में किस नाम से जांच एजेंसी का गठन किया गया? तो राइट आंसर है एसआईए के नाम से किया गया है, ठीक है। एसआईए यानी कि स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। अगला है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा खरीफ वर्ष 2023-24 में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कितने लाख मीट्रिक टन धान खरीदी की गई? तो राइट आंसर एक सौ पैंतालीस लाख मीट्रिक टन, ठीक है। छत्तीसगढ़ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो राइट आंसर है रायपुर में किया गया। रायपुर में किया गया था छत्तीसगढ़ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 का आयोजन। नेक्स्ट है, पीएम उषा अभियान के तहत बस्तर विश्वविद्यालय को कितने राशि का फंड दिया गया है? तो देखिए पीएम उषा अभियान के तहत जो बस्तर विश्वविद्यालय है इसे 100 करोड़ रुपए का फंड दिया गया है।
मार्च 2024 में रूस में आयोजित वर्ल्ड यूथ फेस्टिवल में छत्तीसगढ़ के कितने युवाओं ने भाग लिया? तो राइट आंसर है आठ युवाओं ने भाग लिया छत्तीसगढ़ के। राजिम कुंभ कल्प 2024 का आयोजन किस तिथि में किया गया? तो राइट आंसर है 24 फरवरी से 8 मार्च तक किया गया था इसका आयोजन। ठीक है, देखिए राजिम कुंभ कल्प 2024 का जो आयोजन था वो 24 फरवरी से 8 मार्च तक किया गया था। चित्रकूट महोत्सव 2024 का आयोजन किस तिथि को किया गया? तो राइट आंसर है 5 से 7 मार्च के बीच में जो चित्रकूट महोत्सव था इसका आयोजन किया गया था। अगला सवाल है, महतारी वंदन योजना के तहत प्रथम किस्त की राशि किस तिथि को जारी की गई? तो राइट आंसर है 10 मार्च 2024 को महतारी वंदन योजना की जो प्रथम किस्त की राशि थी वो जारी की गई। ठीक है, कितने रुपए मिला? एक हज़ार रुपये दिया गया और प्रति माह एक हज़ार रुपये दिया जाता है, यानी कि सालाना बारह हज़ार रुपये। ठीक है, अगला है एक जुलाई 2024 से लागू होने वाले तीन नए कानूनों के संबंध में छत्तीसगढ़ पुलिस ने किस संस्था के साथ एमओयू हस्ताक्षरित किया है? तो राइट आंसर है हिदायतुल्लाह राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय रायपुर के साथ। अगला है, महतारी वन सदन की स्थापना कितनी जनसंख्या वाली पंचायतों में की जाएगी? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महतारी वंदन नहीं है, महतारी सदन है। ठीक है, महतारी सदन की स्थापना कितनी जनसंख्या वाले पंचायतों में की जाएगी? तो जो तीन हज़ार से अधिक है, ठीक है, तीन हज़ार से अधिक जनसंख्या है जहां पर, वहां पर महतारी सदन की स्थापना किया जाएगा। कृषक उन्नति योजना के तहत छत्तीसगढ़ के किसानों को 12 मार्च 2024 को कितनी राशि अंतरित की गई? तो राइट आंसर हो जाएगा तेरह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपए, तेरह हज़ार तीन सौ बीस करोड़ रुपए। ठीक है, नेक्स्ट है 12 मार्च 2024 को चकरभाटा बिलासपुर एयरपोर्ट से किन दो शहरों तक के लिए विमान सेवा शुरू की गई है? तो राइट आंसर है कोलकाता व दिल्ली के लिए, कोलकाता व दिल्ली के लिए। नेक्स्ट है 12 मार्च 2024 को छत्तीसगढ़ के कितने स्टेशनों पर वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना का लोकार्पण किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 18 स्टेशनों पर। ठीक है, नेक्स्ट है 10 मार्च 2024 को तक्षशिला लाइब्रेरी परिसर का शुभारंभ किस स्थान पर किया गया है? तो मोती बाग में किया गया है और जो मोती बाग है ये आपका रायपुर में स्थित है। नेक्स्ट है इंडियन लॉ रिपोर्ट्स छत्तीसगढ़ पत्रिका का विमोचन किनके द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा न्यायाधीश रमेश सिन्हा जी के द्वारा, न्यायाधीश रमेश सिन्हा। अगला है न्योता भोजन योजना का संबंध किससे है? देखिए न्योता भोजन जो योजना है इसका संबंध है स्कूली बच्चों को भोजन सामग्री उपलब्ध कराने से, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। छत्तीसगढ़ के किस मेडिकल संस्था या फिर अस्पताल को पहली बार कैंसर ग्रैंड चैलेंज अवार्ड प्राप्त हुआ है? तो राइट आंसर है बालको मेडिकल सेंटर जो कि रायपुर में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी। जगार 2024 हस्तशिल्प एवं हथकरघा प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? तो राइट आंसर है रायपुर के पंडरी में किया गया था। रायपुर के कहाँ? तो रायपुर के पंडरी में।
अगला सवाल है, महिलाओं व बालिकाओं से संबंधित अपराधों पर लगाम लगाने के लिए किस जिला पुलिस द्वारा नोनी सुरक्षा रथ मुहिम शुरू किया गया है? तो राइट आंसर है Jashpur, option number D Jashpur. Next है, निर्माण श्रमिकों के हित में किस जिले में श्रम वैन के संचालन की शुरुआत की गई है? तो इसका भी राइट आंसर हो जाएगा जशपुर में, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य खेल अलंकरण समारोह 2024 में वर्ष 2020 से 21 के लिए किस खिलाड़ी को हैंडबॉल खेल के लिए शहीद राजीव पांडे पुरस्कार दिया गया है? तो राइट आंसर है श्री कंचन महानंद को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, छत्तीसगढ़ के गांव में होने वाले कार्य और उसमें खर्च की राशि का ब्यौरा उपलब्ध कराने के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए भी और आपके गांव वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मेरी पंचायत ऐप लॉन्च किया गया है। छत्तीसगढ़ राज्य आर्थिक अपराध अन्वेषण ईओडब्ल्यू व एंटी करप्शन ब्यूरो का अतिरिक्त प्रभार किन्हें सौंपा गया गया है? तो राइट आंसर है आईपीएस अमरेश मिश्रा को, आईपीएस अमरेश मिश्रा को सौंपा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, बीपीसीएल के निवेश की मदद से किन नगर निगमों में कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र की स्थापना की जाएगी? तो राइट आंसर है रायपुर व भिलाई में। अगला है, छत्तीसगढ़ में सुशासन एवं अभिकरण विभाग का गठन किया गया है, यह राज्य का किस क्रम का विभाग है? तो यह राज्य का 58th क्रम का विभाग है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण एनएफएचएस अनुसार छत्तीसगढ़ के किस जिले में बाल विवाह के सर्वाधिक मामले दर्ज किए गए हैं? देखिए सर्वाधिक मामले जो बाल विवाह के दर्ज किए गए हैं वो सूरजपुर में है, ठीक है। कौन कौन से हैं सूरजपुर से भैया, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, कृषक उन्नति योजना के तहत सामान्य ग्रेड धान के लिए प्रति क्विंटल कितने रुपए की इनपुट राशि दी गई है? तो राइट आंसर है 917 रुपए, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, पीएम बस योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ को कितने ई बसों की स्वीकृति मिली है? तो 244, पता नहीं अभी तक शुरुआत होगा कि नहीं, ठीक है, क्योंकि कागजों में ही दम तोड़ देगा लग रहा है। अगला सवाल देखिएगा, 25 दिसंबर 2023 को सुशासन दिवस पर किसानों को वर्ष को वर्ष पूर्व बकाया बोनस के रूप में कितनी राशि गई है? देखिए इसका सवाल का हम लोग कर चुके हैं 3716 करोड़ रुपए, ठीक है, 2014-15 और 2015-16 का। एस्ट्रो पार्क की योजना के तहत केंद्र सरकार द्वारा प्रथम चरण में छत्तीसगढ़ के किस जिले में एस्ट्रो पार्क बनाए जाने की योजना है? तो राइट आंसर है सूरजपुर, ऑप्शन नंबर सी सूरजपुर। अगला है, हाल ही में किन्हें छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए श्री आलोक चंद्रवंशी जी को और श्री नरेंद्र कुमार शुक्ला जी को, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए व बी दोनों को। अगला है, उल्लास ऐप का संबंध निम्न में से किससे है? देखिए उल्लास जो ऐप है इसका संबंध सर्वे से है, किससे है? सर्वे से संबंधित है। अगला है, छत्तीसगढ़िया क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना का संबंध निम्न में से किससे है? तो राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने से संबंधित है छत्तीसगढ़िया क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना। अगला है, हाल ही में किस लेखक व कवि को golden book of world record बनाने के लिए सम्मानित किया गया है? तो श्री संजीव ठाकुर को, option number B Shri Sanjeev Thakur को golden book of world record बनाने के लिए सम्मानित किया गया है। अगला है, हाल ही में किन्हें छत्तीसगढ़ का नया प्रधान मुख्य वन संरक्षक राज्य अनुसंधान प्रशिक्षण एवं जलवायु परिवर्तन बनाया गया है? तो श्री अनिल कुमार साहू जी को बनाया गया है, श्री अनिल कुमार साहू। अगला है, डॉ हाल ही में डॉक्टर प्रदीप कुमार पात्रा को छत्तीसगढ़ के किस विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मृति स्वास्थ्य विज्ञान एवं आयुष विश्वविद्यालय रायपुर का। अगला है, रानी दुर्गावती योजना के तहत बीपीएल वर्ग की कितने बालिकाओं के जन्म पर कितनी राशि के आश्वासन प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा 1.5 लाख रुपए, 1.5 लाख रुपए, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, धान का सबसे ज्यादा मूल्य भुगतान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा इसका छत्तीसगढ़ बन गया है, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ में प्रति एकड़ 21 क्विंटल, कितना प्रति एकड़ 21 क्विंटल धान की खरीदी की जाती है और वो भी इकतीस रुपए क्विंटल के हिसाब से किया जाता है। इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से छत्तीसगढ़ में धान की खरीदी की जाती है। अगला है, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा कांकेर लोकसभा क्षेत्र के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा के 2005 बैच के किस आईएएस अधिकारी को सामान्य प्रेक्षक नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है डॉक्टर एम टी रेजू को, डॉक्टर एम टी रेजू। अगला है, छत्तीसगढ़ के किस जिले ने स्वीप हॉकी मतदान कप 2024 जीता? तो राइट आंसर है Rajnandgaon, option number C Rajnandgaon. Swachh Bharat mission योजना के तहत छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्रों में कितने लाख शौचालय का निर्माण किया गया? तो राइट आंसर है 35.18 लाख, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कौन है? देखिए छत्तीसगढ़ मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वर्तमान में श्रीमती रीना बाबा साहब कंगाले जी हैं, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिएगा, किस वृक्ष को बस्तर अंचल में कमाऊ बेटे की संज्ञा दी जाती है? तो राइट आंसर है सल्फी को। अगला है, छत्तीसगढ़ के गौठानों में किसके सहयोग से ग्रामीण तकनीक केंद्रों की स्थापना की गई है? तो राइट आंसर है बी ए आर सी मुंबई के द्वारा। अगला है, छत्तीसगढ़ देश के उन चुनिंदा राज्यों में है जहां पुरुषों से ज्यादा महिला मतदाता हैं। प्रदेश में मतदाता लिंगानुपात कितना है? तो ऑप्शन है 1015, 1303, 1150 या फिर 1190। तो राइट आंसर हो जाएगा 1015, ठीक है, यानी कि 1000 पुरुष में 1015 महिला मतदाता है, ठीक है। इसका क्या अर्थ है कि 1000 पुरुष में 1015 महिला मतदाता।
छत्तीसगढ़ को दूसरी वंदे भारत ट्रेन मिली, दुर्ग से विशाखापट्टनम के बीच चलेगी वंदे भारत एक्सप्रेस, इसकी सुविधा कब से मिलेगी? तो राइट आंसर हो जाएगा जून 2024 से, ठीक है। जैसे ही इलेक्शन इलेक्शन हो जाते हैं उसके बाद से ये जो आपका दुर्ग से विशाखापट्टनम है, ठीक है, वंदे भारत एक्सप्रेस, इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, लोकसभा चुनाव में भारत निर्वाचन आयोग ने छत्तीसगढ़ के कितने आईएएस अधिकारियों को देश के अलग अलग राज्यों में चुनाव ऑब्जर्वर बनाया है? तो राइट आंसर है तेरह। अगला है, भारतीय गोधन पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि भारतीय गोधन पुस्तक के जो लेखक हैं वो झाबरमल शर्मा जी हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मतदान के लिए छत्तीसगढ़ की 11 लोकसभा सीटों पर मतदान केंद्रों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की की जा रही है। उन्नीस सौ अंठानवे में जहां सिर्फ 15,110 मतदान केंद्र थे, वहीं अब यह संख्या बढ़कर कितने हजार अधिक हो चुकी है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका कितना हो चुका है, चौबीस हज़ार प्लस हो गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी चौबीस हज़ार। अगला सवाल देखिएगा, हसदेव बचाओ आंदोलन के तहत कोयला खदानों के खिलाफ आंदोलन करने वाले इनमें से किस शख्स को ग्रीन नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है आलोक शुक्ला, विष्णुदेव साय, टी एस सिंहदेव या फिर भूपेश बघेल। देखिए मेरे हिसाब से तो नहीं मिलना चाहिए था, क्योंकि हसदेव क्षेत्र अभी भी आप लोग देख रहे हैं पूरे वहाँ पे जितने भी पेड़ लगे थे सबकी कटाई हो गई है, ठीक है, और कटाई हो ही रही है, ना तो कोयला खदान बंद हुआ ना तो कुछ हुआ, फिर भी इन्हें क्या किया जा रहा है, अवार्ड पे अवार्ड दिया जा रहा है। तो इस सवाल का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा और हसदेव जंगल के लिए अपनी दो लाइन राय जरूर लिखिएगा। Thank you.